नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के कोड तीन पुस्तक दो, अध्याय पंद्रह, सृष्टि विचार पर चर्चा करने जा रहे हैं। हमने अभी तक यह देखा कि सृष्टि का अद्वैत वेदांत में क्या विचार है, सृष्टि की अद्वैत वेदांत में क्या सत्ता है और अध्यारोप और अपवाद न्याय का अद्वैत वेदांत में क्या विनियोग है, सृष्टि का जो निर्माण है और आत्मतत्व का उपदेश है, उसमें अध्यारोप और अपवाद न्याय जो है वो किस प्रकार से सहायक प्रतीत होता है। अब हम अध्ययन करने जा रहे हैं कि अद्वैत वेदांत में सृष्टि होती किस तरह से है, किस सिद्धांतों के माध्यम से अद्वैत वेदांत में सृष्टि का निरूपण किया गया है। तो इस दृष्टि से अद्वैत वेदांत में दो प्रसिद्ध सिद्धांत काफ़ी प्रचलित हैं और इन दोनों सिद्धांतों का वर्णन अद्वैत वेदांत के ग्रंथों में किया गया है। एक है परिणामवाद और एक है विवर्तवाद। परिणामवाद किसको कहते हैं? सतत्वतो अन्यथा प्रथा विकार इत्युदीरित, अतत्वतो अन्यथा प्रथा विवर्त इत्युदीरित। अर्थात सतत्व सहित अन्य प्रकार से परिवर्तन विकार कहा जाता है, तत्व रहित अन्य प्रकार से परिवर्तन विवर्त कहा जाता है। यहाँ पर एक शब्द प्रयोग किया है, अन्यथा प्रथा। अन्यथा प्रथा का मतलब होता है अन्य रूप में परिवर्तन, और यह अन्य रूप में परिवर्तन दो प्रकार का होता है, एक होता है परिणाम भाव और एक होता है विवर्त भाव। परिणाम भाव उसे कहते हैं जब कोई वस्तु यथार्थतः अपने स्वरूप को छोड़कर दूसरे रूप को प्राप्त हो जाती है, अर्थात यह जो परिवर्तन होता है यह तत्व सहित परिवर्तन होता है और इस परिवर्तन में वस्तु अपने मूल रूप को छोड़ करके दूसरे रूप को प्राप्त हो जाती है। दो चीजें, एक तो तत्व सहित परिवर्तन होता है, वही तत्व कारण का तत्व कार्य में जाता है और वह जो कारण है वह अपने स्वरूप को छोड़कर दूसरे रूप में को प्राप्त हो जाता है। उदाहरण के लिए दूध से दही बनता है, तो जो दूध है वो उसका परिवर्तन दही में तत्व सहित है, अर्थात दही के अंदर जो दूध की सत्ता विद्यमान है, साथ ही दूध ने अपना रूप छोड़ करके दही को प्राप्त कर लिया है। दूसरा उदाहरण है मिट्टी का घड़ा बन जाना। अब घड़ा जो है उसमें मिट्टी का तत्व विद्यमान है, मिट्टी कारण है और घड़ा कार्य है, तो कारण यहाँ कार्य के रूप में तत्व सहित परिवर्तन हो रहा है और अपने स्वरूप को छोड़कर दूसरे स्वरूप में आ रहा है। इसी प्रकार सुनार जो है वो सोने से आभूषण बनाता है, तो जब वह सोने से कुंडल बनाता है, आभूषण बनाता है, तो जो सोना है वह तत्व सहित परिवर्तन कुंडल के रूप में होता है और सोना अपना स्वरूप छोड़ करके कुंडल के रूप में आ जाता है। तो इस प्रकार से इसको हम कहते हैं परिणामवाद। तो जो सांख्य है वो प्रकृति परिणामवाद को मानती है और वैष्णव वेदांती जो हैं, अद्वैत वेदांत के अतिरिक्त जो अन्य वेदांत हैं, शुद्धाद्वैत वेदांत, द्वैताद्वैत वेदांत और विशिष्टाद्वैत वेदांत, ये यह मानते हैं कि ब्रह्म, भगवान विष्णु या भगवान राम, भगवान कृष्ण जो भी हैं, वो जो है वो इस जगत के रूप में जब आते हैं तो तत्व सहित आते हैं, उनका तत्व इस जगत में विद्यमान है। इसको हम कहते हैं परिणामवाद। दूसरा होता है विवर्तवाद। विवर्तवाद उसे कहते हैं कि जब कोई वस्तु अपना स्वरूप का परित्याग किए बिना दूसरे रूप में झूठ मूठ भाषित हो, होने लग जाती है, अतत्व तो अन्यथा प्रथा, अर्थात तत्व रहित परिवर्तन होता है वो। जब कारण कार्य के रूप में आता है तो उसका तत्व नहीं आता, वह अपने स्वरूप को त्याग किए बिना ही प्रतीत होती है। उदाहरण के लिए जब आपने अंधकार में रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम किया, आपने रस्सी को सर्प समझ लिया, तो क्या सर्प के रूप में रस्सी आई? नहीं आई। रस्सी अपने स्वरूप को छोड़े बिना ही सर्प के रूप में प्रतीत हो रही है। उसी प्रकार जो ब्रह्म है, अद्वैत वेदांत में जगत जो है वो ब्रह्म का परिणाम नहीं है, अपितु ब्रह्म का विवर्त है। क्यों? क्योंकि यदि परिणाम मानेंगे तो ब्रह्म भी दूध, स्वर्ण, मिट्टी इत्यादि के समान विकारी सिद्ध हो जाएगा और जिसमें विकार होता है वह वस्तु अनित्य होती है। अतः ब्रह्म को नित्यता सिद्ध करने के लिए, ब्रह्म की नित्यता को बताने के लिए अद्वैत वेदांत में विवर्तवाद को अंगीकार किया गया है। अर्थात यह जो जगत है वो ब्रह्म का विवर्त है। किस प्रकार? जिस प्रकार रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम होता है तो रस्सी जो है वो सर्प के रूप में आती तो है पर तत्व रहित आती है, अर्थात वो उसमें परिवर्तन तो होता है परंतु वह अपने स्वरूप को परित्याग नहीं करती। उसी प्रकार ब्रह्म जो है वो इस जगत के रूप में आता तो है पर अपने मूल रूप में हमेशा विद्यमान रहता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आता। अब हमने यहाँ देखा कि ब्रह्म जो है वही सृष्टि का कारण है, अर्थात ब्रह्म जो है वही ईश्वर के रूप में सृष्टि की रचना करता है या सृष्टि को अभिव्यक्त करता है, सृष्टि के रूप में विवर्तित होता है। तो ईश्वर का प्रयोजन क्या है? अद्वैत वेदांत में ईश्वर का जो प्रयोजन है सृष्टि के प्रति वो है लीला। एक शब्द प्रयोग किया है, किया गया है लीला, अर्थात लीला करना ही ईश्वर की सृष्टि में प्रयोजन है। लीला अर्थात विनोद, जिससे बिना चाहे जगत का कल्याण होता है। उदाहरण के लिए एक बच्चा जो है वो क्रीड़ा करता है, क्रीड़ा करना उसका स्वभाव है, पर उसके माध्यम से जो उसके दादा, उसके जो पिता, उसकी जो माता इत्यादि को बड़ा विनोद होता है, उनको उससे आनंद आता है। बच्चे का उद्देश्य उनको आनंद प्रदान करना नहीं है, बच्चे का उद्देश्य तो क्रीड़ा करना है। उसी प्रकार ईश्वर का जो प्रयोजन है, ईश्वर को कहा गया आप्त काम, अर्थात उसकी कोई कामना नहीं है। सृष्टि की रचना में ईश्वर की कोई कामना नहीं है।
वह अपनी लीला करता है और उस लीला के माध्यम से दो काम होते हैं। एक तो सृष्टि का निर्माण होता है और दूसरा भक्तों को उनके चरित्र को गाने का एक अवसर मिल जाता है जिससे उनका कल्याण होता है। तो सृष्टि का निर्माण और भक्तों का कल्याण, ये दोनों उनका प्रयोजन नहीं है। उनका प्रयोजन तो लीला करना ही है, पर ये दोनों प्रयोजन भी साथ के साथ सिद्ध हो जाते हैं। लोकवत्तु लीला केवल्यम ब्रह्मसूत्र है। ये इसका भाव यह है कि ईश्वर को जगत की रचना कर्मों से मनुष्य आदि अवतार धारण करके भांति भांति के लोक पावन चरित्र करने में कोई प्रयोजन नहीं है। इसमें कर्तापन का अभिमान भी नहीं है। अतः ईश्वर की सृष्टि उसकी लीला है। लोकवत्तु लीला केवल्यम कि कि यह तो जो है ब्रह्म की लीला है, यह तो ईश्वर की लीला है। लोकवत्तु संसार के समान, जैसे कोई राजा है वो बिना कारण के क्रीड़ा विहार कर रहा है, इसमें उसका कोई प्रयोजन नहीं है। उसी प्रकार जैसे मनुष्य जो है वो श्वास लेता है, तो श्वास लेने में क्या प्रयोजन है? क्या आप सोच समझ के साथ श्वास लेते हो? अनायास ही श्वास आ रहा है, बिना प्रयत्न के, बिना किसी विशेष इच्छा के श्वास प्रश्वास हो रहा है। उसी प्रकार ईश्वर का स्वभाव है सृष्टि करना, ईश्वर की लीला है सृष्टि करना। शंकर कहते हैं, तीसरा सूत्र है शास्त्र योनित्वात्। उस पर शंकर भाष्य में शंकराचार्य ने कहा है कि ब्रह्म से सृष्टि किस प्रकार होती है, ईश्वर से सृष्टि किस प्रकार अभिव्यक्त होती है, तो कहते हैं अप्रयत्नेनैव लीला न्यायेन पुरुष निश्वासवत, कि बिना प्रयास, बिना विशेष प्रयास के बिना, अप्रयत्नेनैव विशेष प्रयास, प्रयासेन बिना, विशेष प्रयत्नेन बिना, बिना किसी विशेष प्रयास के लीला के न्याय से, क्योंकि लीला करना उसका स्वभाव है। पुरुष निश्वासवत, जैसे पुरुष का श्वास प्रश्वास लेने में किसी विशेष प्रयत्न को करना नहीं पड़ता, जैसे पलक झपकाने में मनुष्य को कोई विशेष प्रयास नहीं करना पड़ता, उसी प्रकार ईश्वर को सृष्टि की रचना करने में, सृष्टि को अभिव्यक्त करने में, सृष्टि को विवर्त करने में किसी प्रकार का कोई प्रयास नहीं करना पड़ता। यह उसका स्वभाव है कि वो इस संसार में आकर के लीला करता है। इससे सृष्टि का निर्माण भी होता है और उसकी लीला का गायन करके भक्तों का कल्याण भी होता है। परंतु सृष्टि का निर्माण करना और भक्तों का कल्याण करना उसका प्रयोजन नहीं है। ये प्रयोजन उसके अपने आप सिद्ध हो जाते हैं, उसका कोई प्रयोजन नहीं है। सृष्टि का निर्माण करना उसकी लीला, उसकी माया है। कैसे? जैसे रामचरितमानसकार ने इसको बड़ा ही सुंदर दृष्टि से प्रस्तुत किया है। बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु कर्म करई विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु बानी भक्ता बड़ जोगी। अब आप देखिए, यहाँ पर बताने कि ईश्वर तो आपतकाल में, उसके करने का कोई प्रयोजन नहीं है, यह संसार उसकी लीला मात्र है। कैसे? बिनु पद चलई, अर्थात वो चलता तो है पर बिना पैरों के चलता है, आपके पैरों से और हमारे पैरों से वह चलता है। सुनई बिनु काना, और बिना कानों के ही समस्त शास्त्रों को सुनता है, समस्त स्तुतियों को सुनता है। कर बिनु कर्म करई विधि नाना, अर्थात बिना हाथों के ही अनेक प्रकार के कर्म करता है। वही ईश्वर जो है वो शिमला से लेकर के कन्याकुमारी तक सभी भक्तों को फल देता है, तो वो बिना हाथों के ही फल देता है। आनंद रहित सकल रसभोगी, बिना आनंद के, बिना मुख के समस्त रसों का उपभोग करता है। बिनु बानी बक्ता बड़जोगी, और बिना वाणी के ही अनेक प्रकार के शास्त्रों का ज्ञाता है। तो बिना पैरों के चलना, बिना हाथों के काम करना, बिना मुख के समस्त रसों का उपभोग करना, यही प्रभु की लीला है, यही ईश्वर की लीला है कि सृष्टि का निर्माण करना उसकी लीला है। सृष्टि के निर्माण करने में उसका कोई काम शेष नहीं है। अब यहाँ यह सिद्ध हुआ कि ईश्वर जो है वो जो है वो सृष्टि का की को विवर्त करता है, अर्थात यह सृष्टि उस ईश्वर से व्यक्त होती है। तो हम जब इस संसार में देखते हैं कि कुछ लोग तो सुखी हैं, कुछ लोग दुखी हैं, कुछ लोग जो हैं वो धनवान हैं, कुछ लोग निर्धन हैं, कुछ लोग स्वस्थ हैं, कुछ लोग अस्वस्थ हैं। तो ऐसा क्यों है भाई? संसार में यह जो अनेकता है, विषमता है कि किसी के साथ तो आपने पक्षपात कर दिया और किसी के साथ जो ना कृपा नहीं बरसाई, किसी पर कृपा बरसा दी, किसी के प्रति पक्षपात किया, किसी को बेचारे को अकेला छोड़ दिया। तो ऐसा करने से ईश्वर पर विषमता अर्थात पक्षपात और निर्घृणता अर्थात कृपाहीनता का आरोप लगता है। तो इसका क्या समाधान है? ब्रह्मसूत्र में बादरायण ने इसका समाधान किया है। वो कहते हैं वैषम्य निर्घृण्य न सापेक्षत्वात् तथा ही दर्शयति, अर्थात सापेक्षत्वात् कि ईश्वर जो है ना वो सापेक्ष है, इसीलिए उसमें वैषम्य और निर्घृण्य अर्थात पक्षपात और कृपाहीनता का आरोप नहीं लगाया जा सकता। क्यों? क्योंकि ईश्वर तो सापेक्ष है। ईश्वर किसी कारण से ही कुछ लोगों को सुखी करता है, कुछ लोगों को दुखी करता है, कुछ लोगों को निर्धन बनाता है, कुछ लोगों को धनवान बनाता है, कुछ लोगों को स्वस्थ करता है, कुछ लोगों को बीमार करता है। तो ईश्वर ऐसा क्यों करता है? ईश्वर का कोई प्रयोजन नहीं है, ईश्वर तो सापेक्ष है। किस चीज के सापेक्ष है, किस कारण से ऐसा होता है? तो वो कहते हैं ईश्वर जो है ना वो कर्मों के सापेक्ष है, धर्म और अधर्म के सापेक्ष है। अर्थात यदि आप सत्कर्म करते हैं, धर्म करते हैं तो आपको अच्छा फल मिलता है, यदि आप दुष्कर्म और बुरा कर्म करते हैं तो आपको बुरा फल मिलता है। इस कारण से कुछ लोग जो सुखी हैं अर्थात उन्होंने सत्कर्म किया है, कुछ लोग जो दुखी हैं अर्थात उन्होंने बुरा कर्म किया है। आचार्य शंकर ने इसी सूत्र पर भाष्य करते हुए कहा है कि ईश्वरस्तु पर्जन्यवत् द्रष्टव्य है, यथा ही पर्जन्यो व्रीहि यवादि सृष्टौ साधारण कारणं भवति, यवादि वैषम्ये तु तद बीजगतानि एव असाधारण कारणानि सामर्थ्यानि भवन्ति। अर्थात कहने का मतलब है कि ईश्वर को बादल के समान समझना चाहिए। जिस प्रकार बादल जो है वो बरसात तो सभी जगह समान करता है, पर कहीं पर गेहूं की फसल अच्छी हो गई, कहीं पर गेहूं की फसल बिल्कुल अच्छी नहीं हुई। ईश्वर तो जो है वो सभी जगह बादल बरसा रहा है। उसी प्रकार ईश्वर तो साधारण कारण है, असाधारण कारण तो उनके बीज हैं। उसी प्रकार एवं ईश्वरो देव मनुष्यादि सृष्टौ साधारण कारणं भवति, मनुष्यादि वैषम्ये तु तज्जीवगतानि असाधारण कर्माणि कारणानि भवन्ति।
एवं ईश्वर सापेक्षत्वात् न वैषम्य निर्गुणाभ्याम दूष्यति। अर्थात उसी प्रकार कोई मनुष्य सुखी है, कोई दुखी है, कोई मनुष्य स्वस्थ है, कोई मनुष्य अस्वस्थ है, कोई मनुष्य धनवान है, कोई मनुष्य निर्धन है, तो यह जो विषमता है, यह जो अनेकता है, इसका कारण उन व्यक्तियों के कर्म हैं। उन व्यक्तियों के कर्म ही असाधारण कारण होते हैं। ईश्वर तो साधारण कारण होता है, क्योंकि उनके अनुरूप ही वह सृष्टि करता है। अतः ईश्वर जो है वो इस सृष्टि का साधारण कारण है, असाधारण कारण उन मनुष्यों के बीज कर्म हैं। कहने का आशय यही है कि ईश्वर जो है वो इस सृष्टि का साधारण कारण है और असाधारण कारण उनके कर्म है, जिनके अनुरूप उनको विभिन्न प्रकार के फल मिलते हैं। इसलिए ईश्वर पर निर्घृण्य और विषमता का विचार नहीं करना चाहिए। अब आता है कि ईश्वर से यह सृष्टि अभिव्यक्त हुई है, इसका मतलब ईश्वर कारण है और यह सृष्टि कार्य है। तो ईश्वर इस सृष्टि के प्रति किस प्रकार का कारण है? देखिए, कारण जो है वो दो प्रकार के माने गए हैं। एक कारण होता है उपादान कारण और एक होता है निमित्त कारण। तो जो उपादान कारण है वो वह वस्तु होती है जिससे वह कारण रूप वस्तु जिससे कार्य उत्पन्न होता है। उदाहरण के लिए घड़े को जब हम लें तो घड़ा जो है वो मिट्टी से बनता है, इसलिए मिट्टी उसका उपादान कारण है। वह वस्तु जिससे कार्य प्रकट हो रहा है उसको हम उपादान कारण कहते हैं। एक होता है निमित्त कारण। निमित्त कारण वह होता है जो उपादान कारण में क्रिया करके कार्य को उत्पन्न करता है। जैसे जब हम घड़े को लें तो घड़े के प्रति जो निमित्त कारण है वो कुमार है, क्योंकि कुमार जो है वो मिट्टी में परिवर्तन करके घड़े को उत्पन्न करता है। इस प्रकार से ये दो कारण है। अब जब हम सृष्टि की बात करते हैं तो सृष्टि के प्रति जो कारण है ईश्वर, वह किस प्रकार का कारण है? शक्ति द्वयवत अज्ञानोपहित चैतन्यम स्वप्रधानतया निमित्तम स्व उपाधि प्रधानतया चोपादानम भवति, यथा लूता तंतु कार्यम प्रति स्वप्रधानतया निमित्तम स्वशरीर प्रधानतया तयो चोपादानंच भवति। कहने का आशय क्या है कि ईश्वर जो है, अभी हमने बताया कि गढ़ गढ़े के प्रति मिट्टी उपादान कारण है और कुमार उसका निमित्त कारण है। तो इस सृष्टि के प्रति ईश्वर किस प्रकार का कारण है? क्या वो मिट्टी के रूप में है? क्या वो कुम्हार के रूप में? तो ईश्वर जो है वो इस सृष्टि रूपी कार्य के प्रति निमित्त और उपादान कारण दोनों है। कैसे है कि अपने अंदर निहित चैतन्य के माध्यम से तो निमित्त कारण है और अपनी माया की दृष्टि से उपादान कारण है। दो चीजें हैं। निमित्त की दृष्टि से यानी ईश्वर में चूंकि चेतना है वो ही सृष्टि का निर्माण करता है, इसलिए निमित्त कारण है। और किसके माध्यम से करता है? माया के माध्यम से करता है, जो ईश्वर से पृथक नहीं है। अव्यक्त नामी परमेश्वर शक्ति, माया और जो ईश्वर है उसमें भेद नहीं है, तो वह उस दृष्टि से उपादान कारण है। उदाहरण क्या दिया? यथोन्नाभि सृजति गृह्यते च यथा पृथिव्याम औषधय संभवति तथा सतह पुरुषात् केशलोमानी तथा अक्षरात् संभवति है विश्वम। अर्थात जिस प्रकार मकड़ी जाले को बनाती है और निगल जाती है, जिस प्रकार पृथ्वी में औषधियाँ उत्पन्न होती है, जिस प्रकार जीवित मनुष्य से केश तथा रोएं उत्पन्न होती है, उसी प्रकार अक्षर ब्रह्म से यह विश्व उत्पन्न होता है। कहने का आशय क्या है कि जैसे मकड़ी जाले का जब निर्माण करती है तो जाला कार्य है और मकड़ी कारण है। अब मकड़ी जो उपादान और निमित्त कारण दोनों है। कैसे उपादान और निमित्त कारण है?
कि मकड़ी को जाला बनाने के लिए अपने से पृथक किसी दूसरे वस्तु की आवश्यकता नहीं है। वह अपने में ही निहित उपादान कारण से, अपने ही लार्वा से जाले का निर्माण करती है। और अपने अंदर जो आत्मा है, अपने अंदर जो चेतना है, अपने अंदर जो जीव है, उसके माध्यम से उस लार्वे से उस जाले का निर्माण करती है। अतः वह उसका निमित्त कारण भी है। उदाहरण एक और दिया, जैसे मनुष्य है। आपके हमारे दाढ़ी और मूछ जो आती है, उसके प्रति मनुष्य जो है, दाढ़ी और मूछों के प्रति मनुष्य उपादान कारण भी है और निमित्त कारण भी है। कैसे? कि हमको दाढ़ी और मूछें उत्पन्न करने के लिए किसी अन्य उपादान कारण की आवश्यकता नहीं है। हमारे शरीर से यह दाढ़ी और मूछें उगती हैं तो हम इसके उपादान कारण हो गए। और हमारे अंदर जो चेतना है, हमारे अंदर जो जीव है, वो इसको उत्पन्न करता है। निर्जीव व्यक्ति की दाढ़ी मूछें नहीं आ सकती, जो जीवित व्यक्ति है उसी की आ सकती है। इसका मतलब उसके अंदर जो आत्मा है वो उसका निमित्त कारण है। इस प्रकार से जिस प्रकार मनुष्य अपनी दाढ़ी मूछों के प्रति उपादान और निमित्त कारण है, जिस प्रकार से मकड़ी अपने जाले के प्रति उपादान और निमित्त कारण है, उसी प्रकार ईश्वर जो है वो इस सृष्टि के प्रति उपादान और निमित्त कारण दोनों है। अब यह स्पष्ट हुआ कि जो सृष्टि है वो उस ब्रह्म से ही अभिव्यक्त होती है। सृष्टि उस ब्रह्म का ही विवर्त है, पर जो ईश्वर है वो अज्ञान के माध्यम से, माया के माध्यम से सृष्टि का निर्माण करता है। तो उसकी कौन सी शक्तियां हैं जिसके माध्यम से करता है? अज्ञान की अद्वैत वेदांत में दो शक्तियां मानी गई हैं। एक शक्ति है आवरण शक्ति और दूसरी है विक्षेप शक्ति। अस्य अज्ञानस्य आवरण विक्षेप नामकम अस्ति शक्तिद्वयम, अर्थात इस अज्ञान की आवरण और विक्षेप नाम की दो शक्तियां हैं। हमने आपको कहा था पहले भी व्याख्यान में कि जब भी हम अज्ञान शब्द का प्रयोग करेंगे, जब भी हम अविद्या शब्द का प्रयोग करेंगे, तो इसका अर्थ भी आप माया ही समझना। तो माया की या अथवा अविद्या की दो शक्तियां हैं, आवरण तथा विक्षेप। पहली शक्ति है आवरण। आवरण शक्ति क्या करती है? ब्रह्म के स्वरूप को ढक देती है, ब्रह्म के स्वरूप को आवृत करती है। सच्चिदानंद स्वरूपम आवरणोति इति आवरण शक्ति, अर्थात सच्चिदानंद के स्वरूप का को आवृत कर देती है। यह ब्रह्म के आत्म तत्व के सच्चित और आनंद स्वरूप को आवृत कर लेती है, इसलिए इसको हम कहते हैं आवरण शक्ति। उदाहरण क्या दिया कि जैसे एक छोटा सा जो बादल है वो हमारे दृष्टि पथ को ढक लेता है, तो ऐसा लगता है जैसे अनेक योजनों पर्यंत सूर्यमंडल को ढक लिया है। सूर्य को एक छोटा सा बादल का टुकड़ा नहीं ढक सकता, क्योंकि सूर्य जो है वो उससे कहीं अधिक विस्तृत है, परंतु वो हमारे दृष्टि पथ को ढक लेता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि सूर्य को बादल ने ढक लिया है। उसी प्रकार अज्ञान जो है वो अपनी आवरण शक्ति से परमात्मा की बुद्धि को ढक लेता है, तो उसको ऐसा लगता है कि जैसे असीमित जो आत्मा है उसको इसने ढक लिया है, जबकि उसका सामर्थ्य नहीं है कि वह ढक ले। हस्तामलक स्तोत्र में कहा है, घनच्छन्न दृष्टि घनच्छन्न मर्कम यथा मन्यते निष्प्रभम चाति मूढ़ तथा बद्धवत भाति यो मूढ़ दृष्टि स नित्योपलब्धि स्वरूपो हम आत्मा। कि जिस प्रकार अत्यंत मूढ़ पुरुष बादल से अपनी दृष्टि ढक जाने पर सूर्य को बादल से ढका हुआ और प्रभारहित मानता है, उसी प्रकार मूढ़ पुरुष जो अपनी दृष्टि को अज्ञान के द्वारा ढका हुआ होने के कारण आत्मा को बंधन में पड़ा हुआ संसारी मान लेता है, जबकि वह नित्य ज्ञान स्वरूप आत्मा है। कहने का मतलब क्या है? कहने का आशय है कि जैसे आप कहीं जा रहे हो, जैसे सड़क पर जा रहे हो और आपने देखा आकाश में कि कोई बादल का टुकड़ा जो है उसने सूर्य को ढक लिया है। वस्तुतः बादल का छोटा सा टुकड़ा सूर्य को नहीं ढक सकता, उसने आपके दृष्टि पथ को ढक लिया है, इसलिए आपको लगता है कि अनेक सौ योजनों पर्यंत जो सूर्यमंडल है उसको ढक लिया है और हम सूर्य को प्रभा रहित मानते हैं, ऐसा हमको जैसे अज्ञान होता है। उसी प्रकार इस जगत में आत्मतत्व को, आत्मा को अज्ञान ढक लेता है और हमको यह लगता है कि यह आत्मा जो है वो इस संसार का ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता है, जबकि वह तो नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव है, वह तो सच्चिदानंद रूप है, परंतु अज्ञान के माध्यम से हम उसको बंधन में पड़ा हुआ मानते हैं। यही आवरण शक्ति है कि आत्मतत्व की जो उसका मूल स्वरूप है उस स्वरूप को वह ढक लेती है। अज्ञान की दूसरी शक्ति है विक्षेप शक्ति। विक्षेप शक्तिस्तु यथा रज्जु अज्ञानम स्वव्रत रज्जौ स्वशक्त्या सर्पादिकम उद्भावयति एवं अज्ञानमपि स्ववृत्तात्मनि स्वशक्त्या आकाशादि प्रपंचम उद्भावयति तादृशम सामर्थ्यम। कि जिस प्रकार रज्जु विषयक अज्ञान अपने द्वारा ढकी हुई रज्जु में अपनी शक्ति से सर्प आदि की उद्भावना कर देता है, उसी प्रकार अज्ञान अपने द्वारा ढकी हुई आत्मा में अपनी विक्षेप शक्ति से आकाश आदि कार्य समूह की उद्भावना कर देता है। इसको इस प्रकार समझिए कि आपने जैसे अंधेरे में रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम किया, तो यहाँ पर रस्सी में जो विद्यमान अज्ञान है उसने क्या किया, पहले तो रस्सी के स्वरूप को ढका और फिर उसमें सर्प को उत्पन्न कर दिया। दो काम कर रही है यहाँ पर अज्ञान, पहला तो रस्सी के स्वरूप को आवृत कर रही है, आवरण शक्ति, फिर उसमें सर्प को उत्पन्न कर रही है, दूसरा काम उसको उत्पन्न करना। उसी प्रकार जो माया है, जो अज्ञान है, वो पहले ब्रह्म के स्वरूप को ढकती है, सच्चिद आनंद रूप को ढक लेती है, फिर उसमें जीव को उत्पन्न कर देती है, अर्थात विक्षेप शक्ति से संसार को उत्पन्न करती है। तो विक्षेप शक्ति क्या है? विक्षेप शक्ति लिंगांति लिंगादि ब्रह्मांडांतम जगत सृजेत, अर्थात विक्षेप शक्ति सूक्ष्म शरीर से प्रारंभ करके ब्रह्मांड पर्यंत समस्त जगत की सृष्टि करती है, इसी को विक्षेप शक्ति कहते हैं। सुबोधिनी कार वेदांत सार की एक टीका है सुबोधिनी, उसमें क्या कहा है? ब्रह्मादि स्थावरांतम जगत जल बुद्बुद्वत नाम रूपात्मकम विक्षिपति सृजति इति विक्षेप शक्ति। चूंकि ब्रह्मा से लेकर स्थावर प्राणियों तक समस्त नाम रूपात्मक जगत की जल में बुलबुलों की भांति सृष्टि करती है, इसीलिए विक्षेप शक्ति कहलाती है। अज्ञान की जो दोनों शक्तियां हैं वो क्या करते हैं, वो क्या करती है, माया पहले तो आवरण करती है फिर विक्षेप करती है। अज्ञान पहले आवरण करता है फिर विक्षेप करता है। जैसे उदाहरण के लिए कि रस्सी को जब आपने अंधकार में देखा तो पहले तो रस्सी का वास्तविक स्वरूप जो था उसको अज्ञान ने ढक लिया, और फिर उसमें सर्प को प्रकट कर दिया। उसी प्रकार ब्रह्म के सच्चित आनंद रूप को माया पहले ढक लेती है और फिर जैसा ब्रह्म नहीं है उसमें जगत को उत्पन्न करती है, उसमें जीव को उत्पन्न करती है, उसी में माया को उत्पन्न करती है, उसी में समस्त जो जगत है उसको उत्पन्न करती है। तो ये जो उत्पन्न करने का कार्य है इसको हम कहते हैं विक्षेप शक्ति, और जो ढकने का कार्य है यह होती है आवरण शक्ति। इस प्रकार यह सृष्टि अज्ञान की दोनों शक्तियों से उत्पन्न होती है, विवर्त होती है, अभिव्यक्त होती है, प्रकट होती है। आशा करता हूँ कि सृष्टि के इस विचार को शिक्षार्थी भली प्रकार समझ गए होंगे, भली प्रकार से अवबोध कर लिया होगा। इसी आशा के साथ सादर नमस्कार।